छठा पाठ, गारो। पृष्ठ संख्या उनतीस से तैतीस। अब सुनिए गारो। मेघालय राज्य की एक प्रमुख जनजाति है गारो। गारो लोग स्वभाव से ही शांतिप्रिय, परिश्रमी और प्रकृति को प्यार करने वाले होते हैं। इसी गारो समाज के दो महापुरुषों के नाम हैं जा पा जलिन पा और सुख पा बुंगी पा। गारो समाज इन दो महापुरुषों को बड़ी श्रद्धा से याद करता है। गारो लोग मेघालय में कैसे बस गए, इसके बारे में एक कहानी प्रचलित है। कहा जाता है कि हज़ारों साल पहले गारो लोगों के पूर्वज चीन और तिब्बत की ओर सुदूर घाटियों में इधर-उधर भटकते रहते थे। जहाँ खाने पीने का साधन मिल जाता, वहाँ रुक जाते। जब भोजन की कठिनाई होती तो नए स्थानों की खोज में निकल पड़ते। यह खाना बदोश जीवन कब तक चलता रहा होगा, कुछ सही सही नहीं कहा जा सकता। भोजन की तलाश में भटकने के अतिरिक्त गारो लोगों को विषम मौसम और जंगली जानवरों का भी सामना करना पड़ता था। इस कारण गारो लोग बहुत परेशान होते थे। उन्हीं दिनों गारो समाज में जा पा जलिन पा और सुख पा बुंगी पा का जन्म हुआ था। इन दो महापुरुषों ने अपने लोगों की परेशानियों को देखा और समझा। दोनों ने गारो लोगों को उस विषम परिस्थिति से निकालकर कहीं अच्छे स्थान पर ले जाने का फैसला किया। दोनों महापुरुषों ने गारो लोगों को एकत्रित किया। उन्होंने बताया कि वे उन्हें एक सुंदर स्थान पर ले जाएँगे। गारो लोग उनका बहुत सम्मान करते थे। सभी लोगों ने उनकी बात मान ली। कहा जाता है कि जलिनपा और बुंगीपा इतने निडर और प्रभावशाली व्यक्ति थे कि जंगलों के खूंखार जानवर भी उनकी आहट या आवाज़ सुनकर भागने लगते थे। वे भयंकर तूफानों में भी सही मार्ग और दिशा का पता लगा लेते थे। रात में भी उन्हें अपने साथियों का मार्गदर्शन करने में कभी परेशानी नहीं होती थी। अपने सहज बोध और विवेक द्वारा वे आने वाले संकट का पूर्वानुमान कर लेते और अपने साथियों को मुसीबतों से बचा लेते। इस तरह सारे गारो एक साथ हिमालय की तराई को पार करते हुए ब्रह्मपुत्र नदी घाटी की ओर बढ़े। वे अपनी संपत्ति, घोड़े, जानवर आदि अपने साथ लेकर चल रहे थे। कभी-कभी महीनों तक चलते रहते और कहीं-कहीं वर्षों ठहर जाते। वर्षों तक इस प्रकार यात्रा होती रहती। वे हिमालय की घाटियों के बीच रास्ता नापते रहते। जलिनपा और बुंगीपा ने अपने साथियों को सदैव आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया। कई वर्षों की कठिन यात्रा के बाद गारो लोग असम के मैदानी जंगलों में आ पहुँचे। कहा जाता है कि उनका पहला पड़ाव कुच विहार के वनों में हुआ। कुच विहार पर उन दिनों असम के राजा का अधिकार था। उसने गारो लोगों को आगे बढ़ने से रोक दिया। गारो लोग प्रारंभ से ही शांति प्रिय रहे हैं। उन्होंने लड़ाई का रास्ता नहीं अपनाया। जलिनपा और बुंगीपा ने असम के राजा से बातचीत करके उन्हें समझाया। असम का राजा उन्हें मार्ग देने के लिए सहमत हो गया। उसका विवाह एक गारो सुंदरी से करा दिया गया। इस तरह वातावरण मित्रतापूर्ण हो गया। कुछ विद्वानों का अनुमान है कि यह घटना लगभग प्रथम सदी ईसा पूर्व की है। आज कुच विहार इलाका पश्चिम बंगाल राज्य में पड़ता है। कहा जाता है कि गारो समाज के कुछ लोग कुच विहार क्षेत्र में बस गए थे। आज भी कुच विहार क्षेत्र में तथा आसपास के कई स्थानों में गारो समाज के लोग रहते हैं। अब जलिनपा और बुंगीपा ने अपने लोगों को गारो पहाड़ी की घाटियों की ओर चलने की सलाह दी। यह घाटी बहुत ही सुंदर थी। यहाँ पहाड़ी झरने, जंगली फूल, फल, जड़ी बूटियाँ और पशु पक्षी वातावरण को और अधिक आकर्षक बना रहे थे। ज़मीन भी बहुत उपजाऊ थी। इस कारण उन्होंने वहीं बसने का फैसला किया। आज यह क्षेत्र गारो समाज का मूल निवास स्थान बन गया है। गारो लोग इस क्षेत्र को अपनी पवित्र भूमि मानते हैं। गारो लोग प्रारंभ से ही प्रकृति के विभिन्न प्रकार के संसाधनों की तलाश करना ही अपना मनोरंजन मानते हैं। जंगलों में घूमना, फल फूलों, अन्न, कंदमूल आदि की खोज करना, खेती के लिए उपजाऊ भूमि की पहचान करना आदि उनको शुरू से ही पसंद रहे हैं। आज भी गारो लोगों ने अपने पारंपरिक हुनर को कायम रखा हुआ है। गारो समाज और गारो संस्कृति भारत का गौरव है। गारो समाज आज भी जलिनपा और बुंगीपा को बड़ी श्रद्धा और आदर से याद करते हैं। अभ्यास, शब्दार्थ, स्वभाव, व्यवहार, सुदूर, बहुत दूर, विषम, कठिन, प्रोत्साहित करना, बढ़ावा देना, सहमत, राजी होना, अनुमान, अंदाजा, पारंपरिक, बहुत समय से चला आ रहा, प्रचलित, चलन में जो व्यवहार में आ रहा हो, कायम, स्थायी, पड़ाव, मकाम, यात्रियों के रात भर या कुछ समय के लिए ठहरने का स्थान, हुनर, कारीगरी, कौशल। एक, पढ़ो और समझो। जन जमा जाति, ये बना जनजाति। शांति जमा प्रिय, ये बना शांति प्रिय। महा जमा पुरुष, ये बना महापुरुष। मित्रता जमा पूर्ण, ये बना मित्रता पूर्ण। दो, पाठ संबंधी प्रश्न। क, पाठ के आधार पर गारो जनजाति के बारे में कुछ पंक्तियाँ लिखो। ख, गारो लोग एक स्थान पर क्यों बस जाना चाहते थे? ग, जा पा जलिन पा और सुख पा बुंगी पा का नाम आदर से क्यों लिया जाता है? तीन, सोचो और जवाब दो। क, जंगलों से हमें कौन-कौन सी चीजें प्राप्त होती हैं? ख, गारो पहाड़ किस प्रदेश में हैं? मानचित्र पर उस प्रदेश का नाम लिखो। चार, कुछ यह भी करो। क, अपने प्रदेश या किसी अन्य राज्य की किसी जनजाति के बारे में पता करो। उसके बारे में अपनी कक्षा में बताओ। ख, यह पाठ एक लोक कथा पर आधारित है। अगर तुमने भी कभी कोई लोक कथा सुनी है तो लोक कथा और सामान्य कहानी के बारे में अपनी कक्षा में चर्चा करो। ग, गारो लोगों ने बहुत लंबी यात्रा की थी। यदि तुमने भी कोई लंबी यात्रा की हो तो अपनी यात्रा के बारे में लिखो। पाँच, बार बार बोलो। वर्षों तक इस प्रकार यात्रा होती रही। वर्षों तक इस प्रकार यात्रा होती ही रही। इन वाक्यों में सही जगह पर ही लगाकर बोलो। क, सुधा सुबह तक पढ़ती रही। ख, यह पंखा हमेशा आवाज़ करता रहता है। ग, गारो लोगों का खाना बदोश जीवन कई सालों तक चलता रहा। घ, सुशील थक कर सो गया। ण, दो घंटे बाद बस चल पड़ी। छह, सही सही इन शब्दों में सही अक्षर भरो। अक्षर हैं स, श श, वि, रिक्त स्थान, य, साह, रिक्त स्थान, आक, रिक्त स्थान, ऋक, पुरु, रिक्त स्थान रिक्त स्थान, एष, वि, रिक्त स्थान, वे, रिक्त स्थान, म, रिक्त स्थान, त्रु, रिक्त स्थान, टकोण, व, रिक्त स्थान, इ, व, रिक्त स्थान, किसी शब्द के ऊपर र, रिक्त स्थान, मुद्र, रिक्त स्थान, हज। सात, इन शब्दों की रचना देखो। सामाजिक, पारंपरिक, ये शब्द एक तद्धित प्रत्यय लगाकर बनाए गए हैं। इसी प्रकार एक प्रत्यय लगाकर पाँच शब्द बनाओ।